फरीदाबाद की जिला जेल होगी अब कैशलेस। जेल में मिलने वाले मोबाइलों पर लगाम लगाई जाएगी। वहीं जिला जेल फरीदाबाद में पीपीपी मोड पर छह नई औद्योगिक इकाइयाँ शुरू की गई हैं, जो यहाँ काम करने वाले कैदियों को दी जाएगी और साथ ही साथ तनख्वाह भी दी जाएगी। फरीदाबाद के जिला कारागार में डीजीपी जेल हरियाणा केपी सिंह ने आज छह औद्योगिक इकाइयों का शुभारंभ किया। जिला जेल में शुरू की गई इन औद्योगिक इकाइयों में laundry, chocolate making, wood carving, stone carving, interlocking tile और एक मसाला पीसने की यूनिट है। ये औद्योगिक इकाइयाँ पीपीपी मोड पर जिला जेल में स्थापित की गई हैं। इन औद्योगिक इकाइयों की जिला जेल में स्थापित होने के बाद लोग अपना कच्चा माल यहाँ पर लेकर आएँगे और जिला जेल से ही जो कैदी हैं वे अंदर से सभी प्रोडक्ट को बना कर देंगे। इन कामों को करने के लिए जिला जेल में बंद कैदियों को विशेष रूप से ट्रेन भी किया गया है। यूनिटों में काम करने वाले सभी कैदियों को काम के हिसाब से उनका वेतन भी दिया जाएगा। इसके अलावा डीजी जेल केपी सिंह ने जेल में मौजूद सभी पुलिसकर्मियों से मिलकर उनको कहा कि हमें जेल को मोबाइल मुक्त भी बनाना है। इसके अलावा जेल को नशा मुक्त भी बनाना है और तीसरी अहम बात कि जिला जेल को कैशलेस भी करना है। इसके बाद फरीदाबाद लगातार बढ़ते क्राइम ग्राफ के बाबत जब डीजीपी जेल केपी सिंह से बात की गई तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि मैं सिर्फ जेल के बारे में कोई बात हो तो बता सकता हूँ, अगर क्राइम ग्राफ के बढ़ने वाली बात है तो आप यहाँ के पुलिस से बात करें। जेल में छह नई औद्योगिक इकाइयों के शुभारंभ के मौके पर जेल अधीक्षक अनिल कुमार और डिप्टी जेलर भी मौके पर मौजूद थे। जिला कारागार में पहुँचने पर डीजी जेल केपी सिंह का गार्ड ऑफ ऑनर के साथ स्वागत किया गया।
देखिए, आज फरीदाबाद जेल पे आ, मैंने छः यूनिट का उद्घाटन किया है, जिसमें एक यूनिट थी लॉन्ड्री, दूसरी यूनिट थी चॉकलेट मेकिंग, तीसरी यूनिट थी वुड कार्विंग, चौथी यूनिट थी स्टोन कार्विंग और दो यूनिट और जो इंटरलॉकिंग टाइल से संबंधित थी, एक मसाला पीसने वाली यूनिट।
इंटरलॉकिंग एक मसाला।
ये पीपीपी मोड में है। लोग अपना कच्चा माल लेके आएँगे, हमारे कैदियों को उन्होंने ट्रेन किया है, कैदी उस माल को तैयार करके उनको देंगे और कैदियों को उसकी एवज़ में वो अपना वेतन प्राप्त करेंगे उनसे। कि मैंने अपनी तरफ से उनके ऊपर कुछ ड्यूटियाँ आयत की हैं कि हमें जेल को मोबाइल फ्री करना है, जेल में को नशा मुक्त करना है और जेल को कैशलेस करना है।